दोस्तों शुरू करते हैं exercise-6.1 से क्वेश्चन नंबर 5। इन फिगर, ये फिगर दी हुई है आपको बुक में। P O Q is a line, P O Q एक लाइन है। Ray O R is perpendicular to line P Q, ये आर ओ एक रे है जो पी क्यू के ऊपर, ऊपर से पड़ी हुई है। O S is another ray, O S एक और भी रे है, lying between rays O P and O R. ये ओ पी और ओ आर के बीच में ओ एस जो है ये एक अलग रे है। प्रूव दैट, आपको प्रूव करना है एंगल आर ओ एस, यानी कि आर ओ एस ये पतला वाला एंगल, छोटा वाला, is half of Q O S minus angle P O S. Q O S ये पूरा बड़ा है आपका ऑब्ट्यूस एंगल और पी ओ एस इधर का ये एक्यूट एंगल। ये चीज़ आपको प्रूव करनी है। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये आसान बहुत है। देखिए क्वेश्चन की स्टार्टिंग इस तरह से होगी। सबसे पहले ये दिया हुआ है कि जो आर ओ है ना, ये पी क्यू के ऊपर परपेंडिकुलर है, तो इस तरह लिखेंगे इसे, since R O perpendicular to P Q therefore angle R O P, R O P यानी कि इतना वाला एंगल यहाँ से यहाँ तक, is equal to angle R O Q. क्यों? क्योंकि दोनों 90 डिग्री होंगे, परपेंडिकुलर में दोनों तरफ 90 हो जाता है ना, तो ईच 90 डिग्री। यहाँ से इसकी शुरुआत होगी। इसके आगे सिंपल तो बहुत आसान है, बस आपको ये करना है कि जो आर ओ पी है, अब अपने जो आर ओ पी को आप किस तरह से लिखेंगे, आप लिखेंगे पी ओ एस और एस ओ आर की फॉर्म में, यानी ये वाला छोटा वाला एंगल और ये वाला एंगल इनको प्लस करके लिखेंगे। ये दो एंगल आ रहे हैं ना आपके आर ओ पी में, इनको प्लस करके लिखेंगे। Angle P O S plus angle R O S is equal to, अब आपको आर ओ क्यू लिखना है, लेकिन आर ओ क्यू ना आपको कुछ इस तरह से लिखना है कि उसके अंदर आपका आर ओ एस आ जाए, और वो तब आएगा जब आप एस ओ क्यू में से आर ओ एस को माइनस कर दें। देखिए एस ओ क्यू में से आप आर ओ एस को माइनस कर देंगे तो आपका आर ओ क्यू आ जाएगा। तो इसको इस फॉर्म में लिखना है आपको, एस ओ आर में एस ओ क्यू में से आपको माइनस करना है आर ओ एस।
इस स्टेप को आप थोड़ा ध्यान से देखें। देखिए लेफ्ट वाले एंगल को तो लिखा है आपने आर ओ एस के प्लस में, यानी यहाँ पे जो आर ओ एस है ना ये आपका प्लस में है। अच्छा, राइट साइड में ये जो आर ओ एस है ये आपका माइनस में आ गया। यही इसके अंदर पर्पस है आपका कि इन दो एंगलों को कुछ इस तरह से लिखना है कि आपका दोनों तरफ आर ओ एस आए। तो इस तरफ तो आ रहा है प्लस में और इस तरफ आ रहा है ये माइनस में। अब आगे चलते हैं। देखिए आर ओ एस और आर ओ एस को आप अपने लेफ्ट साइड में रख लें दोनों को, ये तो अपनी जगह पे है, और ये वाला आर ओ एस इधर जब आएगा तो ये आपका प्लस में हो जाएगा। यहाँ पे एंगल एस ओ क्यू है और इस आर ओ एस के पास पी ओ एस है, ये इधर चला जाएगा तो माइनस में आ जाएगा। अब आर ओ एस और R O S, two R O S हो गया, और यहाँ पे जो चीज़ है एज इट इज़ आप कॉपी कर दीजिए, S O Q minus angle P O S. अब ये जो twice of angle R O S है, अगर यहाँ से सिर्फ एंगल आर ओ एस की वैल्यू निकालेंगे तो ये जो टू यहाँ मल्टीप्लाई में, ये इस तरफ आके आपका डिवाइड में चला जाएगा। और आगे जो चीज़ जैसे लिखी हुई है एज इट इज़ उसे आप कॉपी कर दें, S O Q minus angle S O Q minus angle P O S, ये आपका रिजल्ट आ गया। देख लीजिए ऊपर, angle R O S is equal to half of S O Q Q O S. ये आगे पीछे होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, बीच की चीज़ सेम होनी चाहिए आपकी। जैसे कि एस ओ क्यू बोले या क्यू ओ एस बोले, ये एक ही बात है, बीच वाली चीज़ वर्टेक्स बीच में होनी चाहिए। और यहाँ पे angle P O S minus में पी ओ एस हो गया प्रूव्ड, तो ये हैंस प्रूव्ड। तो स्टेप आप समझ गए होंगे। इसमें सिर्फ ये वाली जो पॉइंट है ना, जहाँ पे मैं ये मार्क कर रहा हूँ, यही मेन है इसके अंदर, आगे तो सिंपल सॉल्व ही है बस ये। तो इसके बाद क्वेश्चन करते हैं आपका सिक्स्थ। चलिए क्वेश्चन सिक्स में आपको फिगर नहीं दी हुई है बुक के अंदर, और एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। It is given that angle X Y Z is equal to sixty four. ये कहा गया है, ये दिया है कि कोई एंगल है एक्स वाई जेड, वो 64 के बराबर है। तो एक एंगल ही बना लेते हैं पहले। ये मैंने एक एंगल बना लिया। अब 64 का है तो उस अंदाजे से आप अपना एक्यूट एंगल ही बनाना। इसका नाम है एक्स, ये वाई है और ये जेड, और इसकी वैल्यू है 64 डिग्री। आगे कहता है and X Y is produced to point P, और ये जो एक्स वाई है ना, इसको आगे तक बढ़ा दिया है और वहाँ पे पी पॉइंट नाम रख दिया है।
तो इसे बढ़ाएँगे बिल्कुल सीधा अपने एक्स वाई को ऐसे, और यहाँ पे कहीं पी तक बढ़ा दिया इसको। फिर कह रहा है draw a figure from the given information, तो इस इंफॉर्मेशन से आप एक फिगर बनाइए। तो फिगर तो हमने बना दी। आगे कहता है if ray Y Q bisects Z Y P, कोई रे है वाई क्यू, तो अगर वाई क्यू है तो वाई से बनेगी रे, और बाइसेक्ट किस एंगल को कर रही है, जेड वाई पी को। तो जेड वाई पी ये वाला एंगल है ना, इधर वाला, और वाई क्यू है तो वाई से निकल के इस तरफ आएगी और ये इस एंगल को बाइसेक्ट कर रही है। बाइसेक्ट का मतलब है दो इक्वल पार्ट में बांट रही है। तो ये रे हुई आपकी वाई क्यू, इसने जेड वाई पी के दो बराबर टुकड़े कर दिए, यानी ये वाला एंगल और ये वाला एंगल अब आपका बराबर हो गया। तो ये तो बनी आपकी फिगर पूरा क्वेश्चन पढ़ने के बाद। अब टू फाइंड में है फाइंड एक्स वाई क्यू, तो इसमें टू फाइंड में एक तो आपको एक्स वाई क्यू निकालना है। एक्स वाई क्यू बताते हैं कहाँ से कहाँ तक है। देखिए ये एक्स, ये बीच में आपका वाई है यहाँ पे, और ये क्यू है, तो एक्स वाई यहाँ से यहाँ तक है आपका, जिसमें ये 64 भी है और इसके बाद जेड वाई क्यू है। एक तो एक्स वाई क्यू निकालना है, दूसरा निकालना है आपको रिफ्लेक्स क्यू वाई पी, यानी क्यू वाई पी का रिफ्लेक्स। अब पहले Q Y Q Y P देखे कहाँ पे है। देखिए ये है क्यू वाई पी अंदर अंदर का। अब मैंने बताया कि आपको अपने लास्ट वीडियो में कि रिफ्लेक्स एंगल क्या होता है। जैसे कि यहाँ से यहाँ तक कोई एंगल है आपका, ये अंदर वाला है 180 से कम, जो इसके बाहर का होता है ना वो इसका रिफ्लेक्स बोला जाता है। यानी कि अगर ये ए बी सी एंगल है, ये आपका 40 डिग्री का है, तो इससे बाहर बाहर का जो एंगल होगा ना वो रिफ्लेक्स ऑफ ए बी सी बोला जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्यू वाई पी की वैल्यू निकालनी है, लेकिन उसके रिफ्लेक्स की। तो क्यू वाई पी से बाहर बाहर, यानी यहाँ से यहाँ से यहाँ तक के एंगल की वैल्यू आपको निकालनी है क्वेश्चन में। चलिए अब इसे शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले निकालना है एक्स वाई क्यू। अब एक्स वाई क्यू आपका निकलेगा तब जब 64 के अंदर आपको जेड वाई क्यू प्लस करना पड़ेगा।
तो जेड वाई क्यू की तो वैल्यू आपके पास नहीं है। तो सबसे पहले तो जेड वाई क्यू की वैल्यू निकालने के लिए हमको जेड वाई पी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। जेड वाई पी की वैल्यू निकल जाएगी, उसका जो हाफ होगा वो आपका जेड वाई क्यू होगा। तो जेड वाई पी निकालते हैं अब। तो सॉल्यूशन करेंगे इसके अंदर लीनियर पेयर से। ये आपका X Y Z angle X Y Z plus angle Z Y P, ये जो दो एंगल मिलके बन रहे हैं आपके, ये बनेंगे 180 डिग्री। क्यों? लीनियर पेयर। एक लाइन के ऊपर जो एंगल्स बनते हैं वो आपके लीनियर पेयर होते हैं। अब एक्स वाई जेड की वैल्यू इसके अंदर 64 दी हुई है और जेड वाई पी आपको पता नहीं है, तो इसे ऐसे ही लिखेंगे is equal to 180 degree. यहाँ से एंगल जेड वाई की, जेड वाई पी की वैल्यू आपकी आएगी 180 डिग्री। ये 64 इधर चला जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो एंगल जेड वाई पी की वैल्यू हो गई 180 माइनस सिक्सटी फोर, ये बन गया आपका 116 डिग्री। अब जब जेड वाई पी की वैल्यू 116 आ गई और इसके अंदर जो वाई क्यू है ये इनका बाइसेक्टर है, तो ये जो मेरे दो एंगल आए हैं इक्वल, मैं इनको भी यहाँ पे निकाल लेता हूँ क्योंकि वो मेरे यूज होंगे। तो देयरफॉर पहले मैं लिख लेता हूँ कि because Y Q, because Y Q is bisector, therefore Z Y Q, angle Z Y Q की वैल्यू हो जाएगी आपकी हाफ ऑफ 116 और ये बनती है 58 डिग्री। अब जब ये चीज़ 58 डिग्री है तो ये भी 58 डिग्री है, तो इसे भी आप लिख लेंगे and angle Q Y P ये भी आपका 58 होगा क्योंकि ये दोनों बराबर ही तो हैं, ये बाइसेक्टर है ना, तो ये 58 है तो ये भी 58 है। अच्छा, ये दोनों वैल्यू मैंने निकाल ली। अब हमसे जो भी एंगल पूछा जाएगा उसका आंसर हम तुरंत निकाल सकते हैं क्योंकि हमारे पास सारे एंगल्स की वैल्यू है। तो सबसे पहले पूछा है X Y Q, angle X Y Q. देखें फिगर में, ये एक्स है, ये वाई है, ये क्यू है, ये दो एंगलों से मिलके बना हुआ है। तो पहले तो दो एंगलों का नाम लिखेंगे एक्स वाई जेड और Z Y Q is equal to है X Y Z plus angle Z Y Q. फिर वैल्यू पुट करते हैं, इसकी वैल्यू है आपकी 64 डिग्री और जेड वाई क्यू की वैल्यू हमने यहाँ निकाल ली है 58 डिग्री। दोनों को प्लस किया, ये वैल्यू आ गई आपकी 122 डिग्री, इनको प्लस किया तो 122 आ गया। तो एक्स वाई क्यू तो आ गया आपका 122, ये आपका फर्स्ट आंसर है। अभी आपको सेकंड निकालना है। सेकंड में है reflex of Q I P, Q Y P का रिफ्लेक्स। अब देखिए क्यू आई पी तो आपको पता चल गया, ये रहा क्यू आई पी 58 है, और रिफ्लेक्स मैंने बताया था कि टोटल 360 होता है, तो 360 में से अंदर वाला माइनस हो जाता है तो आपका रिफ्लेक्स आ जाता है, यानी कि बाहर बाहर का। तो रिफ्लेक्स एंगल क्यू आई पी का, क्यू आई पी का रिफ्लेक्स हो जाएगा 360 degree minus angle of Q I P, जितनी क्यू आई पी की वैल्यू है, तो 360 माइनस क्यू आई पी की वैल्यू है फिफ्टी फिफ्टी एट डिग्री। इसे जब माइनस करेंगे तो ये आपका 302 आ गया। तो second part reflex Q I P आपका हो गया 302 डिग्री। तो इस तरह का ये क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस एक्सरसाइज में, यही अकेला ऐसा क्वेश्चन है, और इससे जो फिफ्थ वाला है जो आपके स्टैंडर्ड के हैं, बाकी तो ऊपर के जो चार क्वेश्चन है ये बहुत ही आसान है। वैसे तो सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्वेश्चन नंबर सिक्स ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आई होप आपको ये दोनों क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, क्लासमेट्स में फ्रेंड्स में शेयर करना, और नाइन्थ क्लास का कंप्लीट मैथ्स पढ़ने के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you.